नवस्कार दोस्तो आप सभी का श्वागत है आज के इस नए व्यूडियो में तो दोस्तो कैसे हो आप लोग दोस्तो जल्द जो यूपी पुलिस का है भै लगवक आने ही वाला है और सभी लोग अपना अपना यहां पर अनुमान लगा रहे हैं तो दोस्तो आपको वेदिये स क्योंकि दोस्तो उसमें ही क्लियर हो जाएगा कि किसका यहांपर सेलेक्शन होने वाला है और किसका सेलेक्शन नहीं होने वाला क्योंकि दोस्तों जो यहाँ पर result या cut-off बना हुआ है जो यहाँ पर website पर cut-off डाला गया है भाई दोस्तों नॉर्वलाइजेसन नमबर at होने के बाद डाला गया है यानि कि जो आपके नमबर आई हुए है उसमें नॉर्वलाइजेसन के नमबर जो बढ़ेंगे या घटेंगे या कम होंगे या जो भी होगा हुए सब इंक्लिट होकर cut-off बनाया गया है और जो आपके पास अभी आपके पेपर या नमबर है दोस्तों उसमें केवल आपके count व बालों का 215, OVC 204, SC 172 और HD 135 दोस्तों इसे आप एहमान के तलिए कि या जो cut-off है या नॉर्वलाइजेसन के होने के बाद आने की इस cut-off में नॉर्वलाइजेसन प्लस आपके नमबर होने के बाद है cut-off जारी किया गया है आप बात करते हैं कि आपके minimum कितने नमबर यहां पर होने चाहिए जिससे आपका यहां पर selection हो जाए तो दोस्तों यहां पर हम बात कुरते हैं जन्रल और ओविशी की दोस्तों जन्रल बारों के यदि आपकी 113 सी नमबर है और वो भी 18 की shift में हैं तो दोस्तों यहां पर आपके select होने के बहुत जादन chances हो जाते हैं क्योंकि यहां पर selection होना लगबख confirm हो जाए क्योंकि यहां पर जो सबसे पहले पिपर हुआ था उसमें अधिकतर नमबर यहां पर बढ़ रहे हैं तो यहां पर जन्रल बानों के यहां एक सो तेरासी में दो कितनी है यहां यहां पर लिश्ट है तो दोस्तों आपको इसमें कितने नमर चाहिए यहां पर जादना नमर नहीं चाहिए बिल्ग को आप यहां पर टेंसर मत लेजिए ठीक है यहां पर भी आपका selection हो जाएगा तो दोस्तों आप बिल्को निश्ट रहेगे जब तक रजल्ट नहीं आता है कनफर्म नहीं होता कि किसका selection होने बाला है और किसका selection यहां पर नहीं होने बाला तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि जो भी नए अपडेट आएगा यूपी पुलिस की वोट की तरब से आप तक आसानी से उसको पहुंचा साकूंग तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अंगले नेश वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों बाए